हे दोस्तों नमस्कार, एक बार आप सबका फिर से बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel Dear Guruji पर। तो दोस्तों जैसा कि आप सबको पता है कि मैं आप सबके लिए per day practice set GK GS के, हिंदी के, मैथ के, रीजनिंग के प्रोवाइड कराता हूं। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो क्योंकि हम आपके लिए ऐसे ही वीडियो रोज लेकर आते रहते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के पहले क्वेश्चन से। तो पहला क्वेश्चन आपका यहाँ पर कह रहा है, निम्नलिखित में से किस विस्फोटक का नाम नोबेल तेल है? देखिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोबेल ऑयल के नाम से कौन सा विस्फोटक जाना जाता है? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर इसका जो ए है टी एन जी, जी हाँ दोस्तों ट्राई नाइट्रोग्लिसरीन जो है एक रंगहीन तैलीय तत्व होता है जो कि डायनामाइट बनाने के काम आता है। इसे नोबेल का तेल यानी कि नोबेल तेल भी कहा जाता है। और इसकी जो खोज है, इस इस विस्फोटक जो है इसकी खोज की थी अल्फ्रेड नोबेल ने, इसी वजह से इसको नोबेल तेल कहा जाता है। कब किया था? 1846 में किया था, याद रखिएगा 1846 ईस्वी में इसकी खोज हुई थी ट्राई नाइट्रोग्लिसरीन। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 77 पर। तो आपसे कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा एक प्राकृतिक फल पकाने वाला हार्मोन है? प्राकृतिक फल पकाने वाला हार्मोन जो है यहाँ पर अगर देखा जाए तो आपका एथिलीन है। जी हाँ दोस्तों, ऑप्शन जो इसका डी है वो करेक्ट हो जाएगा। एथिलीन क्या होता है? एथिलीन गैसीय रूप में पौधों में पाया जाने वाला हार्मोन होता है और इसके द्वारा पौधों की चौड़ाई में वृद्धि होती है और यह पौधों की पत्तियों और फलों को जो झड़ने की प्रक्रिया होती है उसको नियंत्रित करता है और पौधे के विभिन्न भागों की सुसुप्ता अवस्था को समाप्त कर अंकुरण के लिए उनको प्रेरित करता है। तो ऑप्शन जो इसका डी है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 78 पर। तो कह रहा है आपसे यहाँ पर निम्नलिखित में से मुख्यतः किसके लिए सीटेन संख्या गुणता प्राचाल के रूप में प्रयुक्त होती है? तो यहाँ पर देखा जाए तो ऑप्शन नंबर इसका जो सी है डीजल, ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। बेसिकली कुछ ईंधन इस तरह से होते हैं जिनका वायु मिश्रण जो होता है वो इंजनों के सिलेंडर में ज्वलन समय के पूर्व हो जाता है, जिससे उष्मा पूर्णतया कार्य में परिवर्तित ना होकर धात्विक ध्वनि यानी कि मेटेलिक साउंड उत्पन्न करने करने में नष्ट हो जाती है और यही जो मेटेलिक साउंड होता है वो अपस्फोटन कहलाता है। और अपस्फोटन को कम करने के लिए ऐसे ईंधनों में कुछ ऐसे यौगिक मिश्रित कर दिए जाते हैं जिससे इनका अपस्फोटन कम हो जाता है और ऐसे यौगिकों को ही अपस्फोटन रोधी यौगिक यानी कि एंटी नॉकिंग कंपाउंड कहते हैं। तो ऑप्शन जो इसका डी है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो अगला क्वेश्चन आपका यहाँ पर कह रहा है अधिरक्त स्राव क्या है? अधिरक्त स्राव इसको बोलते हैं हीमोफीलिया, याद रखिएगा हीमोफीलिया क्या है। तो यहाँ पर ऑप्शन जो डी है इसका एक आनुवांशिक विकार है। जी हाँ दोस्तों, ऑप्शन जो डी है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, एक आनुवांशिक क्या है, विकार है। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 80 की तरफ। तो आपसे यहाँ पर कह रहा है विश्व में हरित क्रांति के जनक कौन है? सबको पता है विश्व की बात कर रहा है, भारत की बात नहीं कर रहा है। तो विश्व में हरित क्रांति के जो जनक हैं वो नोबेल पुरस्कार प्राप्त कृषि वैज्ञानिक डॉक्टर नॉर्मन ई बोरलॉग, यानी कि ऑप्शन नंबर इसका जो ए है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो और इसके अलावा भारत में सबको पता है एम एस स्वामीनाथन है, तो ये भी याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर आपका इक्यासी कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा एक पादप हार्मोन है? पादप हार्मोन क्या होता है? बेसिकली प्लांट हार्मोन पूछ रहा है। तो प्लांट हार्मोन विशेष जो होता है अगर देखा जाए तो यहाँ पर ऑप्शन जो बी है साइटोकाइनिन, ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तो ऑप्शन जो बी है उस पर हम लोग टिक कर देंगे। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर बयासी की तरफ। तो कह रहा है आपसे यहाँ पर मानव शरीर में विटामिन ए भंडारित होता है। तो विटामिन ए जो है कहाँ भंडारित होता है? तो देखा जाए तो यकृत में। जी हाँ दोस्तों, लीवर में, यकृत लीवर होता है, तो लीवर में जो होता है वो भंडारित होता है विटामिन ए। तो ऑप्शन जो इसका ए है वो करेक्ट हो जाएगा। अब विटामिन ए आया है तो इसके बारे में जान लो, इसका रासायनिक नाम क्या होता है? रेटिनॉल होता है। और इसके अलावा जो है इसके जो अणुसूत्र होते हैं वो C twenty H twenty nine और ओ एच होता है। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तिरासी पर। तो आपसे यहाँ पर कह रहा है कि पृथ्वी पर अधिकांश ऑक्सीजन उत्पादित होता है। तो पृथ्वी पर जो अधिकांश ऑक्सीजन है वो बेसिकली अगर देखा जाए तो उत्पादित होता है कहाँ से? शैवालों से, शैवालों से या इसको एल्गी भी बोलते हैं। तो ऑप्शन जो इसका बी है वो करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 84 कह रहा है आपसे यहाँ पर कि निम्नलिखित में से कौन सा एक विटामिन ए का प्रचुरतम स्रोत है। विटामिन ए का प्रचुरतम स्रोत की अगर हम बात करें तो आपका जो आम होता है विटामिन ए का प्रचुरतम स्रोत होता है। जी हाँ दोस्तों, प्रति 100 ग्राम आम, पपीता और सेब में क्रमशः अगर देखा जाए तो आम में आपका 54 मिलीग्राम और अगर हम बात करें आ, क्या बोलते हैं पपीता में तो 47 मिलीग्राम होता है और सेब में आपका 3 मिलीग्राम विटामिन पाया जाता है, समझ गए। और अमरूद में भी विटामिन पाया जाता है किंतु नगण्य मात्रा में। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन नंबर आपका पचासी कह रहा है निर्जलित व्यक्ति को नहीं पीना चाहिए। निर्जलित यानी कि डाईहाइड्रेटेड बोलते हैं, डाईहाइड्रेट पर्सन जो होता है उसको क्या नहीं पीना चाहिए। तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो समुद्री जल जो होता है, अगर यहाँ पर देखा जाए तो ऑप्शन सी सही होना चाहिए, लेकिन देखा जाए तो बेसिकली जो डाईहाइड्रेट पर्सन होते हैं तो समुद्री जल पे यहाँ पर हम लोग टिक कर दें, लेकिन समुद्री जल मानव उपयोग हेतु सर्वथा अयोग्य होता है, ये तो सबको पता है। लेकिन आयोग द्वारा जो ये प्रश्न है इसका उत्तर अल्कोहल माना गया है। तो वैसे तो आप ऑप्शन सी सही होना चाहिए था, लेकिन आयोग ने अल्कोहल सही माना है, तो अगर आपके पेपर में आता है यूपी ट्रिपल एस की तरफ से तो आप आयोग अल्कोहल ही टिक करके आएंगे। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर छियासी पर। तो कह रहा है पपीते में पीले रंग का कारण है। तो पपीते में पीले रंग का कारण क्या होता है दोस्तों? कैरिका जैंथिन। कैरिका जैंथिन क्या होता है दोस्तों? पपीते में पीले रंग का ये कारण होता है और ये एक तत्व होता है। और पैपेन की अगर हम बात करें, यहाँ पर देखिए पपैन एक ऑप्शन आया, तो पपैन का जो होता है वो पपीते का सूखा दूध होता है। और लाइकोपिन की अगर हम बात करें तो इसके कारण आपको पता है टमाटर का जो रंग होता है वो लाल होता है, और कैरोटीन के कारण गाय के दूध का रंग हल्का पीला होता है, और कैरोटीन गाजर में भी पाया जाता है, आप लोग को पता ही होगा। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 87 पर। तो आपसे यहाँ पर कह रहा है कि भारतीय सब्जी शोध संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों भारतीय सब्जी शोध यानी कि Indian Institute of Vegetable Research is situated at where, तो ये आपका वाराणसी में स्थित है। जी हाँ दोस्तों, ऑप्शन जो इसका ए है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए बढ़ क्वेश्चन नंबर 90 आपसे कह रहा है दोस्तों यहाँ पर फलों फसलों में पर्णीय छिड़काव के लिए सबसे उपयुक्त उपयुक्त उर्वरक है। तो यहाँ पर देखा जाए तो यूरिया जो होता है वो भारत में प्रचलित नाइट्रोजन धारी उर्वरक है, जिसमें छियालीस परसेंट नाइट्रोजन पाया जाता है। कितना भाई? छियालीस परसेंट नाइट्रोजन पाया जाता है। और यूरिया जल में अत्यंत घुलनशील होता है और अन्य नाइट्रोजनी उर्वरकों की अपेक्षा मिट्टी में इसका प्रभाव जो होता है वो कम अम्लीय होता है। और मिट्टी में इस्तेमाल करने के साथ ही यूरिया घोल के रूप में पर्णीय छिड़काव भी किया जाता है। तो यहाँ पर ऑप्शन जो इसका बी है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यूरिया। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन नंबर 91 कह रहा है पौधों में फ्लोएम मुख्यतः उत्तरदायी होते हैं। तो फ्लोएम जो होते हैं पौधों में अगर देखा जाए तो वो उत्तरदायी होते हैं आहार वहन के लिए। तो ऑप्शन जो इसका ए है वो करेक्ट हो जाएगा। और जाइलम जो होता है वो पौधों में जल संवाहक ऊतक के रूप में कार्य करते हैं। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन नंबर 92 देखिए, सही सुमेलित नहीं है यहाँ पर बताना है आपको। तो आपका देखा जाए फसल है और पुष्प क्रम है। तो फसल आपके देखा जाए तो आपका यहाँ पर ऑप्शन जो सी है ट्रिटिकेल जो है, ट्रिटिकेल अगर बात किया जाए तो ट्रिटिकेल गेहूं की एक संकर प्रजाति होती है। और अम्बेल की अगर हम बात करें तो अम्बेल पुष्पक्रम फलों जैसी लीची और अंगूर से संबंधित है। तो ऑप्शन जो इसका सी है सही सुमेलित नहीं है, तो ऑप्शन सी पर हम लोग टिक कर देंगे। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो अगला क्वेश्चन आपका यहाँ पर क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर 93, उत्तर प्रदेश कृषि अनुसंधान परिषद कहाँ पर स्थित है? तो UP council of agriculture research is located at where, तो ये आपका लखनऊ में स्थित है। तो ऑप्शन नंबर इसका जो डी है वो करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पर कहाँ पर स्थित है भाई? लखनऊ में। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 94 पर। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, कह रहा है वर्ष भर बोई जाने वाली फसल है। तो वर्ष भर कौन सी फसल बोई जाती है? तो मक्का। जी हाँ दोस्तों, मक्का जो होता है, अगर हम बात करें मक्का के बारे में, खरीफ के बारे में, या रबी या जायद के बारे में, तो ये जो होते हैं वर्ष भर बोई जाने वाली फसल होती है। जायद में इसे चारे के रूप में उगाया जाता है और भारत में मक्का की खेती पंद्रहवीं सदी से, कब से भाई? पंद्रहवीं सदी ईस्वी से होने के प्रमाण मिलते हैं। और विश्व में मक्का उत्पादन जो है वो अमेरिका, चीन, ब्राज़ील और भारत का जो स्थान है, अगर देखा जाए तो अमेरिका का पहला स्थान है, भारत का चौथा या भारत का शायद सातवां स्थान है। जी हाँ, भारत का सातवां स्थान है। और दूसरे पे आपका चाइना आता है, तीसरे पे आपका ब्राज़ील आता है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो अगला क्वेश्चन आपका यहाँ पर कह रहा है कि करनाल बंट एक बीमारी है। तो करनाल बंट जो है कैसी बीमारी है? अगर देखा जाए तो गेहूं की बीमारी है। किसकी बीमारी है भाई? गेहूं की बीमारी है। तो ऑप्शन जो इसका डी है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इसके अलावा करनाल बंट और आपका झुलसा, रतुआ, गेरुई, ये सारे आपके गेहूं की बीमारी होते हैं। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 96 पर। तो आपसे यहाँ पर कह रहा है पीताम्बरी एक प्रजाति है। पीताम्बरी जो होता है दोस्तों बेसिकली अगर देखा जाए तो सरसों की एक प्रजाति होती है। तो ऑप्शन जो इसका सी है वो करेक्ट हो जाएगा। पीताम्बरी जो एक सरसों की प्रजाति है, तो ऑप्शन सी यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 97 पर। तो कह रहा है आपसे यहाँ पर भारत की निम्नलिखित मृदाओं में से कौन सी बेसाल्ट लावा के अपक्षय के कारण निर्मित हुई है? तो यहाँ पर बेसाल्ट लावा के बारे में बात कर रहा है या बेसाल्टिक लावा बोलते हैं इसको। तो ये अगर देखा जाए तो आपका रेगुर मृदा जो है वो इसके द्वारा निर्मित हुआ है। तो ऑप्शन जो इसका बी है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 98 पर। तो कह रहा है आपसे यहाँ पर राष्ट्रीय जैविक खेती केंद्र NCOAR F स्थित है? तो एन सी ओ एफ राष्ट्रीय जैविक खेती केंद्र जो है आपका गाजियाबाद उत्तर प्रदेश में स्थित है। तो ऑप्शन जो इसका डी है वो करेक्ट हो जाएगा। गाजियाबाद स्थित यह केंद्र छः क्षेत्रीय केंद्रों की सहायता से कार्य करता है और इसके क्षेत्रीय केंद्र कौन-कौन से हैं? बेंगलोर, भुवनेश्वर, पंचकुला, इम्फाल, जबलपुर और नागपुर, ये इसके छः क्षेत्रीय केंद्र हैं। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 99 पर। तो आपसे कह रहा है निम्नलिखित में से विश्व में सब्जियों का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला देश कौन सा है? तो सब्जियों का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला देश जो है आपका वो चाइना है। तो ऑप्शन जो इसका ए है करेक्ट हो जाएगा। तो विश्व के तीन शीर्ष सब्जी उत्पादक जो राष्ट्र हैं वो आपके चाइना है, फिर सेकंड पे आपका भारत आता है और थर्ड नंबर पे आपका अमेरिका आता है। और भारत में शीर्ष तीन सब्जी उत्पादक राज्य जो हैं वो आपके पश्चिम बंगाल, उत्तर प्रदेश और आपके बिहार हैं। चलिए बढ़ते हैं आज के आखिरी क्वेश्चन पर। तो आपको बताना है इसका आंसर कि Kanchan is an improved variety of, यानी कि आपसे पूछ रहा है कि कंचन किसकी एक उन्नत किस्म है। तो आपको कमेंट करके बताना है कंचन किसकी उन्नत किस्म है। अंगूर की, आंवला की, इंडियन जो गूसबेरी जो होता है वो आंवला होता है, आंवला या गुआवा यानी कि अमरूद का या आम का। तो यहाँ पर चार ऑप्शन आपके दिए गए हैं, तो आपको कमेंट करके बताना है। सो गाइज़ आपको आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। इसके अलावा UNACADEMY पर भी मैं इसी तरह के वीडियोस प्रोवाइड करता हूं, तो वहां पर भी आप हमको फॉलो कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको जो लिंक है देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। अभी के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं आप सबसे नेक्स्ट पार्ट में।